बड़ी खबर से जाबीन थो में एक बार फिर भारत की जै हुई है और आपको बता दे के ऑलमपिक के बाद वर्ल्ड एथलेटिक्स में नीरस शोपरा ने ध्माल मचा दिया है वर्ल्ड एथलेटिक्स में नीरस शोपरा ने सिलवर मैडल जीता है अमेरिका में तिरंगा ले रहाया है नीरज को सिल्वर मैडल मिला है अमेरिका के यूजिन में खेली ज्वाराई वर्ल्ड एथलेटिक्स चेंपियंशिप के फाइनल में ओलंपिक ने गोल्डन बॉय भाला फे खिलारी नीरज चोप्रा ने सिल्वर मैडल जीत लिया है उनका मुकाबला ग्रेनाडा के एंडर्सन पीटर्स थे था और एंडर्सन ने गोल्ड जीता है इस चेंपियंशिप में नीरज के अलावा रोहित यादव भी फाइनल में उतरे थे नीरज ने अमेरिका के यूजिन में हुई चेंपियंशिप के फाइनल में 88.1-3 मीटर दूर फेका भाला और भाला फेक कर उन्होंने सिल्वर मैडल पर अपना निशाना साधा है इस मौके पर नीरज चोप्रा को प्रधार मंत्री नरेन रुमोदी और बीजेपी के रास्टी अध्यक्ष जेपी नडडा ने भी ट्विट करके बधाई दी है ये बड़ी खबर नीश वॉच इंडिया पर लगातार हम आपको दिखा रहे हैं जो आपर नीरज चोप्रा ने एक बार फिर से भारत का सर जो है वो गर्व से उचा कर दिया है वर्ल्ड एथलेटिक्स में नीरज चोप्रा ने सिल्वर मैडल जीता है तो उलम्पिक के बाद वर्ल्ड एथलेटिक्स में फिर से भारत का दम दिखा है और आपकी जौनकारी के लिए बता दे कि 2003 के बाद ये सिल्वर मैडल भारत के नाम हुआ है करीब 19 साल के इंतजार के बाद एक बार फिर से भारत ने वर्ल्ड एथलेटिक्स में अपनी जगे बनाई गए ये बड़ी ख़बर नीरज वोच इंडिया पर लगातार हम आपको दिखा रहे हैं नीरज चोपला ने सिल्वर मैडल जीत लिया है और उनकी जीत के बाद उनके गाउं में जशनिका माहौल है जैसे ही नीरज चोपला ने जीत हासल की उनके पिता की आख़ों में आसु आ गए और उनकी माने बड़े गर्व से कहा के हमको तो पता ही था कि हमारा बेटा नाम करेगा उन्हें पूरा विश्वास था कि नीरेश शोपला इस बार भी मैडल जीत कर लाएंगे हाला कि गोल्ड मैडल से थोड़ी से दूरी हो गई लेकिन सिल्वर मैडल भी अपने आप में एक बड़ी बात रखता है भारत के लिए ये ट्वीट हम नीउस वॉच इंडिया पर लगाता रहा आपको दिखा रहे है नरेंडर मोधी ने ट्वीट करके नीरेश शोपला को बदाई दिया इसके साथ इसाथ और भी कई बड़े नेता हैं जिन्होंने नीरेश शोपला को बदाई दी है जगत प्रकास नड़ा का यानि की जेपी नड़ा का ट्वीट भी सामने आया जिसमें उन्होंने नीरेश शोपला को उनकी जीत के लिए बदाई दी है तो एक बाद फिर से वर्ल्ड एथलेटिक्स में भारत का दम दिखाए